Welcome back to my channel tech mechanical and electrical. Finally बहुत दिन बाद और बहुत इंतज़ार करने के बाद Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited GRSE का तरफ से परमानेंट पोस्ट में आईटीआई पास और अप्रेंटिस पास स्टूडेंट के लिए रिक्रूटमेंट पब्लिश हो गया है। इसका डिटेल नोटिफिकेशन और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन आज सुबह 10 बजे से चालू हुआ है। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन 19 फरवरी रात 12 बजे तक जारी रहेगा। इसी का बीच में आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना पड़ेगा। ये all over India permanent job है। वैकेंसी डिटेल्स में अगर बात करते हैं, सबसे पहले trade, total number of post, category कितना पोस्ट है और एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका पास क्या होना चाहिए एज पर या एज ऑन फर्स्ट जनवरी 2024, मतलब आपका क्वालिफिकेशन इससे पहले पास आउट होना जरूरी है। Journeyman structural fitter, structural fitter और फिटर अलग अलग ट्रेड होता है। इसके लिए पाँच सीट है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी को आप देख सकते हैं, इसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। इसके लिए आपका tenth plus ITI, otherwise tenth plus apprenticeship, structural fitter, fabricator, sheet metal work या फिटर ट्रेड से होना चाहिए। मतलब इसमें फिटर ट्रेड स्टूडेंट भी एलिजिबल है। तो इसमें टोटल देखिए चार ट्रेड दिया है, structural fitter, fabricator, sheet metal work और फिटर ट्रेड इसमें एलिजिबल है। जर्नीमैन फिटर, इसके लिए चार सीट है। इसमें tenth plus apprenticeship, otherwise tenth plus ITI certificate है, फिटर, वेपन फिटर या एम एम टी एम से, तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जर्नीमैन वेल्डर के लिए टोटल पाँच सीट है। इसके लिए tenth plus apprenticeship, otherwise tenth plus ITI होना चाहिए। वेल्डर या welder gas and electric, TIG slash MIG welder, welder G M A W and G T A W, welder pipe, welder pipe and pressure vessels, welder structural, welder fabrication and fitting, welder welding and inspection, advance welder trade. जो भी एडवांस वेल्डर का ट्रेड है, वेल्डर ट्रेड का किसी भी स्टूडेंट इस पोस्ट में फॉर्म फिलअप कर सकता है। जर्नीमैन क्रेन ऑपरेटर के लिए पांच पोस्ट है। इसके लिए tenth plus apprenticeship, otherwise tenth plus ITI होना है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से। जर्नीमैन मशीन ऑपरेटर, इसके लिए देखिए tenth plus ITI, otherwise tenth plus apprenticeship होना है millwright mechanic, otherwise M M T M trade से। जर्नीमैन मशीनिस्ट के लिए चार सीट है, tenth plus apprenticeship, otherwise tenth plus ITI certificate होना है machinist turner, machinist grinder trade से। इसमें देखिए लगभग सभी ट्रेड को एलिजिबल किया है। जर्नीमैन पाइप फिटर के लिए इसमें सात पोस्ट हैं, जिसके लिए tenth plus ITI, otherwise tenth plus apprenticeship होना है पाइप फिटर या प्लम्बर ट्रेड से। जर्नीमैन रिगर, इससे पांच पोस्ट है। पांच पोस्ट में से अब देखिए कैटेगरी वैकेंसी जैसे अनरिजर्व में दो है और बाकी आप एक बार चेक कर लीजिएगा। Tenth plus ITI, otherwise tenth plus apprenticeship होना है रिगर या कारपेंटर ट्रेड से।
इसके बाद देख लीजिए जर्नीमैन ड्राइवर मटेरियल हैंडलिंग के लिए दो सीट है, इसके लिए tenth plus I T I otherwise tenth plus apprenticeship होना डीजल मैकेनिक ट्रेड से। जर्नीमैन इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इसके लिए आपका दो सीट है, अनरिजर्व में एक और ओबीसी में एक, इसके लिए tenth plus apprenticeship otherwise tenth plus ITI certificate होना है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड से। जर्नीमैन डीजल मैकेनिक के लिए टोटल सात पोस्ट है, इसके लिए tenth plus ITI otherwise tenth plus apprenticeship होना है डीजल मैकेनिक या मैकेनिक डीजल या मैकेनिक मैरीन डीजल ट्रेड से। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट सभी ट्रेड का पचास है, इसमें कुछ पोस्ट पीडब्ल्यूडी के लिए रिजर्व है। इंपॉर्टेंट जो भी टॉपिक है उसी का बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। इसमें देखिए ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी का बारे में आपको बताया जा रहा है, तो अलग-अलग ट्रेड के लिए अलग-अलग आपका इसमें ड्यूटी दिखाया गया है। जैसे स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल फिटर के लिए रीड ड्राइंग स्केचेस ये आपको बताया गया। और भी बहुत सारा काम होता है जो आपको जॉब एब्जॉर्बेशन होने का बाद आपको ऐसा काम करना पड़ेगा फील्ड में जाके। अब एज क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं। As on first January two thousand twenty four upper age limit twenty six year होना है अनरिजर्व स्टूडेंट के लिए, तीन साल का रिलैक्सेशन ओबीसी स्टूडेंट के लिए और पाँच साल का रिलैक्सेशन एससी एसटी स्टूडेंट के लिए मिल जाएगा। पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट अनरिजर्व के लिए दस साल, पीडब्ल्यूडी ओबीसी एनसीएल के लिए तेरह साल, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के लिए पंद्रह साल तक आपको छूट मिल जाएगा। स्टाइपेंड और other benefit during journeymanship period. बहुत सारा स्टूडेंट इसमें सोच रहा है कि ये आपका कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब है, तो ये आपका कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है, ये परमानेंट रिक्रूटमेंट है। सबसे पहले जैसे डीएई का रिक्रूटमेंट होता है ना, उसमें दो साल का ट्रेनिंग चलता है, उसके बाद आपको एब्जॉर्ब किया जाता है। इसमें भी आपका सेम टू सेम होगा, इसमें दो साल का आपका ट्रेनिंग चलेगा, जो आपको फिक्स्ड स्टाइपेंड दिया जाएगा, जिसमें आपका कोई भी पे लेवल या बेसिक पे नहीं बनेगा। इसमें टोटल आपको हर महीना फर्स्ट ईयर में चौबीस हज़ार रुपया दिया जाएगा और सेकेंड ईयर हर महीना आपको छब्बीस हज़ार फिक्स्ड सैलरी आपको दिया जाएगा। Recovery of PF of the consolidated amount and matching contribution of the same amount by the company will be applicable. ESI contribute, contribution at the statutory rate if applicable will be recovered. देखिए इसमें ट्रेनिंग एंड मल्टी स्किलिंग, अब तो इसको आप छोड़िए, इसमें देखिए नीचे एब्जॉर्बेशन का बात कर लेते हैं। On successful completion of training, training जब आपका सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा तो आपको सेमी स्किल्ड एस एस के अब इसमें पोस्टिंग दिया जाएगा, जिसका बेसिक पे उन्नीस हज़ार नौ सौ, हर साल आपका तीन परसेंटेज इंक्रीमेंट। और इसमें देखिए जो भी आपका ट्रेड है उसी में आपको एब्जॉर्ब किया जाएगा, मतलब ये आपका परमानेंट रिक्रूटमेंट है, सबसे पहले आपका क्लियर हो जाता। सिलेक्शन प्रोसेस देखिए इसमें अगर ज़्यादा कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर लेते हैं तो सबसे पहले आपका मार्क्स का क्राइटेरिया में शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और जो भी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट होगा उसका सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा, उसका बाद प्रैक्टिकल टेस्ट होगा।
और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट सभी पोस्ट के लिए नहीं होगा, जैसे journeyman, driver, material handling, rigger, crane operator post के लिए सिर्फ फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट आपका कोलकाता और रांची में होने वाला, इसका जॉब लोकेशन भी आपका कोलकाता में होने वाला। इसके लिए आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा, पेन और पेपर आपको साथ में लेके जाना है। पैटर्न ऑफ रिटन टेस्ट सबसे पहले देख लेते हैं। इसमें टोटल आपका दो पार्ट रहेगा। टेक्निकल पार्ट से अस्सी क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा अपने ट्रेड से, अस्सी मार्क्स रहेगा। और पार्ट टू में आपका बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, general knowledge, general aptitude, reasoning, mental ability, numerical ability से। टोटल आपका सौ मार्क्स का पेपर बनेगा। इसके लिए दो घंटा टाइम दिया जाएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा। और इसके लिए देखिए आपका क्वालिफाइंग मार्क्स ओवरऑल आपको फिफ्टी परसेंट लाना है, बाकी S C S T O B C candidate के लिए फोर्टी फाइव परसेंट और P W B D candidate के लिए फोर्टी परसेंट आपको लाना है, तब आप एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे। अदरवाइज इसका बाद अलग से तो कट ऑफ बनेगा। और आपका पेपर बाइलिंगुअल होगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में गलती होता है तो इंग्लिश लैंग्वेज को प्रायोरिटी दिया जाएगा। प्रैक्टिकल टेस्ट आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होगा, one is to five ratio में प्रैक्टिकल टेस्ट में आपको बुलाया जाएगा। प्रैक्टिकल टेस्ट टोटल पचास मार्क्स में होगा। इसमें आपको क्वालिफाइंग मार्क्स फिफ्टी परसेंट है, forty five percent S C S T O B C के लिए और P W B D candidate के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स है। तो इसमें प्रैक्टिकल टेस्ट पचास होगा, पचास मार्क्स में होगा, तो पच्चीस लाना है general category, O B C category, sorry E W S category student को। बाकी आप देखिए परसेंटेज के हिसाब से उतना मार्क्स आपको प्रैक्टिकल में लाना है, तब आप प्रैक्टिकल को क्वालिफाई करेंगे। इसमें प्रैक्टिकल का मार्क्स ऐड नहीं होता है, आपका सिलेक्शन सिर्फ रिटन टेस्ट का मार्क्स का ऊपर ही होने वाला है। देखिए एप्लीकेशन प्रोसीजर इसमें आपको बताया जा रहा है, जैसे कैंडिडेट में apply for the position as their eligibility through online portal portal only. तो आपको इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन करना पड़ेगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के बाद आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का साथ आप फॉर्म को प्रिंट आउट करके उसका साथ educational qualification, caste, category, date of birth certificate जो भी आपके लिए ज़रूरी है वो सब आपको जेरोक्स करके सेल्फ अटेस्टेड करके आपको भेजना पड़ेगा ऑर्डिनरी पोस्ट करके, वो भी चौबीस फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का पहले आपको भेजना पड़ेगा या उसी का बीच में आपको भेजना है। इसमें एड्रेस देख लीजिए, इसमें एड्रेस आपको दिया है जैसे post box number three zero seven six Lodhi road, New Delhi one one zero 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 three. तो इसमें आपको भेजना पड़ेगा। और जब आप एनवलप को लिखेंगे उसके ऊपर में आपको लिखना है G R A C E N number two zero two four slash zero two bracket में जे, इसका बाद आपको कोटेशन देना है एंड पोस्ट आपका ट्रेड कौन सा है वो आपको लिखना है। अप्लाइड आपको नहीं ली, अप्लाइड भी आपको लिखना है, ठीक है। तो इसमें एंड देखिए पोस्ट ट्रेड अप्लाई, तो कौन सा पोस्ट है और ट्रेड है वो आपको लिख देना है।
तो फॉर्म फिलअप कैसे करना है, कैसे आपको फॉर्म भेजना है, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो वो आप देख लेंगे। तो इसके लिए फॉर्म फिलअप में आपका कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो बहुत सारा स्टूडेंट जैसे फिटर के लिए दो तीन पोस्ट एलिजिबल है फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो बहुत सारा स्टूडेंट इसमें क्वेश्चन करने वाला कि हम सर दो पोस्ट में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो सेकंड पॉइंट पर लीजिए, इसमें आपको बोला है कि आप किसी भी पोस्ट में एक से अधिक पोस्ट में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, इसका ऑर्डिनरी पोस्ट में आपको सब कुछ ऑफलाइन में भेजना पड़ेगा चौबीस फरवरी का बीच में। इसका एडमिट कार्ड साइट पर अपलोड होगा, वो आपको बाद में बताया जाएगा। रिटन टेस्ट आपका कोलकाता रांची में होगा। सब कुछ शेड्यूल आपको GRSE का ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, प्रैक्टिकल टेस्ट वो भी आपको सब कुछ ऑफिशियल साइट से मिल जाएगा। तो ये था आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए इतना है, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.